स्लाम आलेकुम दूस्तों ये इस एंग्लिश टेक्स्ट बॉक फार क्रेट फॉर बेस्ट अन करिकुलम 2020 इसका पहला पेज जो है वो दिश्ट गूट केटिंग स्टार्टिट के लिशन से पहले आपने बच्चों को समझाना किया हैं तो ये आप देगे कि दे बटर बूटिपल गलर फॉल एंसेक्ट बटरफ्लाई तिद्ली है बूटिपल खुबसूरत इट्रेकिंग इंड गलर्फॉल ये मैं हैं बैनी कलर्स इंसेक्ट इंसेक्ट कीला मकॉला ठीक है बट वॉड़ दूजिट इस कलर लेकिन वो किस तरह अपने रंग लेता है इस इस बा इस तितली विल्कुल तितली की तरह से पैदा होता है कि नहीं मैंनी क्वेश्चिन आराइज बहुत ज़्याता सवालात औरते हैं विन वी सी दिस लाइट वेंग्ट क्रीचर जब हम ये हलके परोबाला हम ये क्रीचर देखते हैं मखलुक या ये तितली जो देखते हैं लेट्स लुक इस लाइप साइकल इसकी लाइप साइकल क्या है केटर पिलर बटर फ्लाई की तो लाइप साइकल आप बटर प्लाई जो हैं यहां से शूरो होती है थीजर एक्स टे एंद इस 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 अ केटर पिलर इट इस लोगेट लोग्स लाइक एंसेक्ट एंदिल इंदिल इंट इंट इस वन इस वन इस और अप्यूपा और क्रेसिलेस ट्रांजेंटू फुल बडर प्लाई तो यह जब पहले पतों पे अंडे देते हैं पिर वन इंटें से यही चीज निकलती है जिसको खेटर पिलर कहते हैं खेटर पिलर यहां पे आके किसी पते के साथ या किसी डंडे के साथ लटक जाता है इस और और जब यह अंदर से मकमल हो जाए तो यह प्र परटर फ्लाई की शकल इख्यार कर लेता है तो इसी को बन्याद बना के यह एक खशूरत से नजम है केटर पिलर और यह है बाई करेस्टीना रॉसेटी और katerpillar kristina rossetti or kater katerpillar oh brown and fairy katerpillar in a hairy brown and fairy katerpillar in a hurry take your walk to the shady leaf or stalk or what not which may be the chosen spot no toads by you hovering bird a prey passed by you spin and die to live again a butterfly apply अब इसको आप देखिए अगर आप सिंपल देखना चाहते हैं वर्ड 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 इसकी जो translation है उसमें शायद हम में से कोई घलती कर जाएं लिहाज़ा यहाँ पर सोचने चाहिए brown red fairy brown color का नाम है just like the color of wood or the color of mud ठीक है इसी तरह जो color होती है उसको brown का जाता है और fairy जोए fairy efflutable RY fairy the root word for this one is fur fur means dense coat of silky silk इसका मतलब यह कि जिस तरह फर होती है किसी जिस तरह कंबल पर जो फर होती है जिसको कहते है फरी ठीक है cater filler in hurry hurry means जल्दी करना cater filler वो लारवा होता है ठीक है take your walk अपने वो कदम लेता है वो चाल चलता है to the shady leaf वो एक सायधार पत्य की तरह और a stalk या the branch of a tree चो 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 stem जिस तरह कहते है डंडी जिस तरह कहते है कहते है इसको और what not या मतलब है कि जो भी कुछ हो लेकिन वो उसके साथ चमट जाता है ठीक है which may be the chosen spot जो भी उसका मुन्तखब किया जगा हो स्पार्ट के मानी है जगा chosen के मानी जो उसने मुन्तखब किया no tot spy you tot means frog या जो जिस तरह गरों में जो होते हैं प्राग की तरह से उसको कहते हैं tot spy means to observe someone secretly तो नो कोई मतलब है कि इस तरह की जो मेंड़क वगए रहा होते हैं वो आप पर इस तरह नजर नहीं रखेंगे hovering bird जो उपर ओलते हैं helicopter की तरह hovering करते हैं हवा में जो टेर जाते हैं आप प्रे यानि प्रे यह जो जो शकार के लिए जो मतलब है हमें महलक रहते हैं pass by जो जाते हैं आपके करीब यू तो मतलब है कि नो टोट्स पाई यू hovering bird आप प्रे पास पाई यू और जो ऊपर जो परिंदा शकार के लिए थे वह आपके पास से चला जाता है ठीक है बगिर आपको विदाउट नोटेसिंग यू और बर्ड़ आप प्रे पास इस भाई यू टी और स्पिन एंड डाई अब यह अब अगर आप लाइप साइकल जो है पटर प्लाइक इसको आप देगे तो उसमें वापस आजाए तो इदर से आपको मालू में कि स्पिन एंड डाई का के मतलब है तीजर एक तिस इस केटर पिलर दिस इस क्रेशिलस ठीक है प्यूपा तो इस क्रेशिलस का जो अंदाज है यह बिल्कुल जिस तरह यह मोड़े मोड़े बनते है न देट इस काल स्पिन ठीक है मोड़े मोड़े बन जाना और डाई मतलब है कि यह हरकत नहीं करता बेजान हो जाता है हाकिकत में जिन्दा होता है लेकिन लुक्स लाइक डिट ठीक है वह पर वो कहते हैं कि जब आप उस वहां पर चमंग जाते हैं तो नहों मेंड़ का आपको सिक्रेटली अबसर्ब कर सकता है नहावर इंड बर्ड जो शिकार के लिए आती है उसको वो आपके पास से चली जाती है स्पिन यह आप मोड़े मोड़े बनाते हैं और बेजान हो जात क्रिस्टीना रॉस्जेटी का मतलब यह है कि यानि अपनी जिन्दगी बचाने के लिए अपने अजीम मकसद के लिए कभी पना लेना कभी आगे जाना कभी इस्तिकामत से काम लेना कभी किसी जगा पे मुकीम हो जाना यह पूरा मेसिज है और यह फरी हरी वाक्स टार्ट न यू डाई बटर प्लाई तो यह राइमिंग वाड़्स है तो यह इस पोईम का जनरली मकसद यह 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 आप बच्चों को यह भी बता सकते हैं कि फरस करें कि कोई भी मसला हो कोई परेशानी हो किसी जगा पे बिचले के तार गिरे हो कुछ ऐसे आग लगी हो तो वहां पे नजदीक नजाना बलकि अपने जगा पर महफूज मकाम पर अपने आपको बचाना है यह मतलłem जलसला है तो दीवारों के साएं में नहीं पेटना है यह अपने खुली जगापे जाना है तो इस तरह कि आप एक रइक कारसे कि वो तो आप साथ साथ करेंगे लेकिन इसका मतस यह इस पूरे नजम का कि इसमें जो अलफाज हैं जो राम इन वर्ड़्स हैं वो आप उनको समझाए और बार बार हर बच्चा यह असानी से पढ़े तो तेंक यू फर वाचिंग इस वीडियो और एंड आइप यू विल इंजाए तेंक यू वेर बच्ट